भारत सरकार द्वारा चलाए जा रहे, स्वच भारत अभ्यान के बारे में तो आप सब जानते ही हैं। इसमें सारे भारतवासियों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया था। इसके बारे में देश के सभी स्कूलों के अध्यावकों ने बच्चों को स्वचता के लिए जागरूप करवाया था। अध्यावकों जाए, स्कूलूली, मैं आउने सामें स्वाकों के ममी, स्वाडिर यूदूle था। यह जाए, टैने बचितने अंट्ट्रीक direktor detective, आञे जाए, एक हमाने संदिय कर सकता हिंसा ही। मगर इस स्वच भारत अभ्यान को उस समय धक्का लगा जब कुछ दिन पहले लुध्याना के सरकारी एलिमेंटरी स्कूल की तरफ से बच्चों से सफाई करवा कूडा बाहर फैंकने का एक वीडियो वाइरल हो गया और अधिकारियों ने आननफानन में एक अध्यापेका को मुद्टिल कर दिया और एक की बदली करती तुसि पड़े किनना ओपाले आध की थे बढ़ दरे है उस ना ना बिलकुल नहीं बागना तुसी Cकरा की रहे हैं तूसी बच्ची-पची तीती है और सेली नहीं रागू तुसी एक गौर्णमेंट इंप्लाए हो तो अधा एथे टाड़ी एथे डूडी ए बच्चानू पढ़ा आंदी ठीक है एक मिनट मेरी गाल सुनो एक कमें नो नो मैडम मेरी गाल सुनो तुस्ट अधा की मतलब एठे चोटे बच्चे लो लेपर दरवार हो तुसी चोटे जिससे सुबे के सभी अध्यापकों में रोश फैल गया अध्यापकों का कहना है कि देश के प्रधानमंत्री स्वाच अभियान के तहट बच्चों से सफाई करवाने की बात करते हैं और स्कूलों में भी सफाई करवाने के लिए कहते हैं मगर जब मोदी जी बच्चों से यही नहीं, कई स्कूलों ने तो रोज स्वरू शिक्षा सचिप को पत्र लेक स्कूलों में एक घंटा सफाई के लिए भी मांग लिया है, और एक टीचर ने RTI के माध्यम से शिक्षा विभाग से स्कूलों में सफाई विवस्ता के लिए प्रश्न किया है, अब पंजाब में अजर बनाम शिक्षा अधिकारियों के बीच जंग आरम हो गई है, अध्यापक यूनियन ने आठ जन्वरी को डियो दफ्तर लुध्याना के सामने धर्ना देने की घोशना करती और मांग की है कि अध्यापकों की खिलाफ हुई कारेवाई को वापस लिया जाए और वीडिय के खिलाफ का रिवाई की जाए